फ्रेंड्स, कैसे आप सभी आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel sandeep Dubey Cgpsc में। आज हम लोग भारत के संविधान के महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे जो आपके आगामी Cgpsc के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही cgvyapam, CGSI, Cgpsc सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट सेशन रहेगा। जैसा कि आपको पता होगा Cgpsc में पंद्रह, सत्रह से बीस क्वेश्चन हर एक साल संविधान से आता है। मतलब कहीं ना कहीं अगर आप छत्तीसगढ़ जी से जी एस, सी जी जी एस, ठीक है, संविधान, कॉन्स्टिट्यूशन मतलब संविधान और इतिहास, इतना को अगर अच्छे से तैयारी करते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपका प्रीलिम्स क्वालिफाई हो जाएगा। ये अच्छा खासा वेटेज देता है, लेकिन इसमें आपको बहुत ज़्यादा सटीकता के साथ आंसर लेना होगा और बहुत ज़्यादा गहनता के साथ इसको पढ़ना होगा। ठीक है, स्टार्ट करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न यह है कि भारत के संविधानों को कितने भागों में विभाजित किया गया है। इजी टू मॉडरेट रहेगा थोड़ा, इसको देखिए, ये सिर्फ आपको आपकी समझ के लिए है। अब इसमें आप कितना इजाफा करते हैं, कैसे इसको लेते हैं, ये आपके ऊपर है। मुझे उम्मीद है कि आप इसको अच्छे से पढ़ेंगे। कई बार कई क्वेश्चन को फॉर्मेट को मिला के एक, एक ही क्वेश्चन के रूप में दे देंगे, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। ओके, तो भारत के संविधान में मुख्यतः बाईस भाग हैं, बाईस भाग हैं, बारह अनुसूची है, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद है। जो मतलब कुछ अमेंडमेंट होता है ना, कुछ इसमें सबसेक्शन जुड़ते हैं तो लगभग चार सौ पैंसठ के आसपास चले जाएगा। तो इस प्रकार से ध्यान रखिएगा। संविधान में मूल रूप से आठ अनुसूची थी, जिसमें चार संशोधन करके, जिसमें से पहला संशोधन था फर्स्ट दल बदल, ठीक है, नहीं एक्चुअल में दल बदल पहला नहीं था, ये भूमि सुधार अधिनियम पहला था, फिर दल बदल आया, फिर नगरीय पंचायत आया, फिर नगरीय निकाय। इस प्रकार से आपको इसको ध्यान में रखना है। ओके, अगला प्रश्न के बारे में बात करें तो बताना है कि इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है। ठीक है, नागरिकता भाग दो में है, बिल्कुल हम लोग जानते हैं। मौलिक अधिकार भाग तीन में है। मौलिक कर्तव्य भाग चार ए में है, क्या गलत, पाँच ए में है। ठीक, और राज्य संविधान के भाग चौथा में है, इसको भी ध्यान में रखना है। ठीक, तो राज्य की नीति निर्देशक तत्व आएगा ना भाग चार में। ठीक, ओके, एक्चुअल में ये जो दिए हुए ना, तो मौलिक कर्तव्य भाग छह ए में है, एक्चुअल में भाग चार के ए में है, इसको ध्यान में रखना, चार के ए में है, छह के ए में नहीं, इसी कारण ये गलत हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न के बारे में बात करते हैं कि भारतीय संविधान का कौन सा भाग अध्याय संघ और राज्यों के बीच विधायी संबंध के का नेतृत्व करता है। ओके, अगर संघ और राज्यों के बीच में जो विधायी संबंध के बारे में मैं बात करूं तो ये भाग ग्यारह से ग्यारह का अनुच्छेद एक, मतलब ठीक है, मतलब अनुच्छेद के बारे में बात करूं तो ये अनुच्छेद है दो सौ तिरालीस, छियालीस, दो सौ छियालीस अनुच्छेद, जो संघ और राज्यों के बीच विधायी संबंध को बताता है, इसको ध्यान में रखना। ओके, और संसद और राज्यों के जो विधानमंडल द्वारा जो बनाई गई विधियों हैं उनका विस्तार करते हैं चार दो सौ पैंतालीस में, तो इसको ध्यान में रखिए। ठीक है, अगला बात करते हैं कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में, किस भाग में पंचायती राज व्यवस्था का प्रावधान है। तो कौन सा भाग है, तो ये भाग है नौवां, नौवां नहीं, ठीक, भारतीय संविधान के भाग सोलह में क्या है? तो भाग सोलह में क्या है भैया, तो बताइए आंसर इसका क्या होगा? कुछ विशेष वर्गों के लिए विशेष उपबंध, तो कुछ वर्गों के लिए विशेष उपबंध है भाग सोलह में। ओके, तो मैं आपको मोटा मोटा बता देता हूँ एक से लेके बाईस भाग में क्या क्या है। देखिए पहला भाग में है संघ राज्य और उसका क्षेत्र, संघ राज्य और उसका क्षेत्र। मैं थोड़ा लिखूंगा, आप इसको थोड़ा एक बार अच्छे से समझना, एक बार रिकॉल करना, याद आ जाएगा। दूसरा भाग में है नागरिकता, ठीक, नागरिकता। तीसरा भाग में है मूल अधिकार, मूल अधिकार, ठीक। चौथा भाग में है राज्य की नीति निर्देशक तत्व, डीपीएसपी, डीपीएसपी, ओके। उसके बाद भाग चौथा के ए में है मूल कर्तव्य, फंडामेंटल ड्यूटीज, ओके। मूल कर्तव्य कितने हैं? ग्यारह, पहले दस थे, उसको बाद में बात करेंगे। फिर संघ के बारे में बताया गया भाग पाँच में, फिर राज्य के बारे में बताया गया भाग छः में, ओके, ध्यान में रखना। उसके बाद बात करूं भाग सात में क्या है, भाग सात में है, देखिए भाग सात एक्चुअल में निरसन हो गया है, मतलब वो समाप्त कर दिया गया है। एक्चुअल में क्या है, पहली अनुसूची के भाग ख के राज्य विधानसभा, जो सातवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन हुआ था ना, के धारा नौ और अनुसूची द्वारा निरसित कर दिया गया है। तो इसको आपको ध्यान में रखना है, नहीं भी याद रखेंगे तो चल जाएगा। ओके, भाग आठ में बता दूं संघ राज्य और उसका क्षेत्र, संघ राज्य और क्षेत्र, ठीक। भाग नौ में है नगर पालिका, ठीक है। भाग नौ में क्या है, मतलब आप इसको ऐसे समझ सकते हैं, भाग नौ में क्या है आपको मिल जाएगा पंचायती राज, उसके नौ और क और ख में आपको मिल जाएगा नगर पालिका और सहकारी समिति, ठीक। भाग दस में है एसटी और एससी जनजाति के क्षेत्र, ठीक, मतलब अनुसूचित जाति और जनजाति के क्षेत्र। भाग ग्यारह में है संघ राज्य के बीच संबंध, तो अभी जैसे देखें ना तो ग्यारह में क्या है, संघ राज्य के, के बीच में जो विधायी संबंध है उसके बारे में है, जिसमें अध्याय एक, अध्याय एक में क्या बताया गया भैया कि विधायी संबंध केंद्र और राज्य के बीच, और दूसरा बताया गया अध्याय दो में, एक और दो, तो दो में बताया गया है कि प्रशासनिक संबंध के बारे में, ठीक। भाग बारह के बारे में बात करूं तो इसमें बताया गया है कि वित्त, संपत्ति और संविदाय और वाद के बारे में बताया गया कि वित्त आयोग के बारे में जितने भी प्रावधान है, मतलब वित्त आयोग नहीं, मतलब उसके संबंधित जो भी ऋण लेना, कैसे वित्त फाइनेंस होता है, ये सब चीज़ के बारे में बताया गया है। और इसी के अंतर्गत जो तीन सौ अनुच्छेद है ना, तीन सौवां, उसमें सभी जो संपत्ति का अधिकार है उसको जो एड ऑन किया गया था, ठीक। भाग तेरह में अगर मैं बात करूं तो भाग तेरह में क्या मिलेगा आपको, भाग तेरह में मिलेगा भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार, वाणिज्य और समागम, ठीक। भाग चौदह, भाग चौदह में क्या मिलेगा, संघ और राज्य, संघ और राज्य के अधीन सेवाएं, मतलब जो पीएससी वगैरह है ना, पब्लिक सर्विस कमीशन, इसके बारे में बताया गया है। भाग चौदह के ए में है अधिकरण, ट्रिब्यूनल, अधिकरण, ठीक।
भाग पंद्रह में है निर्वाचन, निर्वाचन, ठीक। भाग पंद्रह में क्या है? निर्वाचन। भाग सोलह में क्या है कि एस टी, एस सी, अनुसूचित जनजाति और पिछड़े वर्ग को विशेष उपबंध प्रदान करना। भाग यहां तक याद रखना। भाग सत्रह में है राजभाषा। भाग सत्रह में क्या है? राजभाषा। भाग अट्ठारह में क्या है? आपात उपबंध, आपातकालीन के बारे में बताया गया है, आपात उपबंध। भाग उन्नीस में प्रकीर्ण है और भाग बीस में क्या है? भाग बीस में संविधान का संशोधन है। और भाग इक्कीस में क्या है? स्थायी परिवर्ती और विशेष उपबंध। और भाग लगभग बाईसों में क्या है? संक्षिप्त नाम, जैसे हिंदी में प्रारूप है, और लगभग निरसन सबके बारे में बताया गया भाग बाईस में। ठीक है, अब अगला प्रश्न देखते हैं कि भारतीय संविधान में है, तो भारतीय संविधान में जैसे तीन सौ अनुच्छेद दिए, तीन सौ चालीस दिया है, पचास दिया है, पाँच सौ दिया है, चार सौ, तो इसको आपको आंसर ऐसा अगर रिकॉल क्लोज कॉल आता है ना तो चार सौ प्लस है, लगभग चार सौ पैंसठ। ठीक, ठीक है। अगर अगर बात करूं अनु, अनुच्छेद वर्तमान में भारतीय संविधान के गणना के दृष्टिकोण से कुल कितने अनुच्छेद अनुसूची है? बारह अनुसूची। और कितने अनुच्छेद? तीन सौ पंचानवे। अच्छा, अगला प्रश्न देखते हैं कि राष्ट्रपति की सिफारिश के बगैर कोई विधेयक जो कर लगाता है वो विधायिका में नहीं रखा जा सकता। यह प्रावधान भारत के अनुच्छेद, भारत के संविधान के कौन से अनुच्छेद में वर्णित है? तो ये अनुच्छेद है एक सौ सत्रहवां नंबर का। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अखिल भारतीय सेवाओं के बारे में प्रावधान है? तो ये तीन सौ बारह है, इसको ध्यान में रखना। और जो संघ और राज्य में जो लोक सेवा आयोग है, मतलब पीएससी, पीएससी के बारे में बताया गया है तीन सौ पंद्रह में। भारतीय संविधान में कुल कितने अनुसूची है? तो ये बारह अनुसूची है। मूल में कितने थे? आठ, चार संशोधन करके जोड़ा गया है। अगला प्रश्न देखते हैं कि भारतीय संविधान के निम्न में दी गई अनुसूची में से कौन सा एक अनुसूची है जो राज्यों के नाम की सूची तथा राज्यों के बीच जो क्षेत्रों का ब्यौरा देता है, वो पहली अनुसूची है। पहली अनुसूची क्या बोलते हैं? संघ, राज्य और उसका क्षेत्र। तो भारत राज्यों का एक संघ है, मतलब भारत अविनाशी राज्यों का एक, विनाशी राज्यों का एक अविनाशी संघ है, ऐसे बोलते हैं। ओके, अगला प्रश्न दिया है कि किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल के दौरान भारत के संविधान की नौवीं अनुसूची को पुनर्स्थापित किया गया? तो नौवीं अनुसूची कब है भैया? ये आता है उन्नीस सौ इक्यावन में। तब कौन थे हमारे भारत के प्रधानमंत्री? ये जवाहरलाल नेहरू जी। तो इसका आंसर क्या आएगा? पंडित जवाहरलाल नेहरू। देखिए हम लोग डायरेक्टली क्वेश्चन आंसर देख रहे हैं, ज़्यादा उसमें डिटेल नहीं कर रहे हैं, कोशिश करते हैं जहाँ पर लगे कि डिटेल करना चाहिए वहाँ कर रहे हैं। ठीक है, जैसे भारत के संविधान के अंतर्गत किससे के अंतर्गत जो आर्थिक योजना है वो किस विषय का सूची है, मतलब किस सूची का विषय है? तो आपको पता होगा राज्य सूची, संघ सूची और समवर्ती सूची। तो ये किसका सूची है? समवर्ती सूची का विषय है क्या? आर्थिक योजना। ओके, अगला, भारतीय संविधान की किस अनुसूची में दल बदल विरोधी कानून को रखा गया है? तो ये रखा गया है दसवीं अनुसूची। कब जोड़ा गया था? उन्नीस सौ चौरासी को।
ओके, अगला प्रश्न देखते हैं कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? तो सर्व भारत एक सार्वभौम समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य है। और मैं आपको बता दूं वर्तमान में कितने संविधान संशोधन हुए हैं, एक बार देख लेते हैं। ओके, एक काम करते हैं, जो हमारा जितना भी संविधान संशोधन हुआ 105, एक उसका एक सेपरेट वीडियो लाएंगे, उसमें एक बार देख लेंगे उसको, क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण है, सब एक एक चीज़ों को ध्यान से देखना होगा। ठीक है, अब भारतीय संविधान के प्रस्तावना में समाजवादी शब्द किस संशोधन से जोड़ा गया? तो ये बयालीसवां संविधान संशोधन 1976, ठीक है, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। जब संविधान संशोधन के बारे में हम लोग विस्तृत चर्चा करेंगे, उसमें हर एक चीज़ को पॉइंट ऑफ व्यू, हर एक चीज़ की महत्वपूर्ण पॉइंट ऑफ व्यू को देखेंगे। ठीक है, तो वर्तमान में तो इसको भी छोड़ते हैं, लेकिन इन फ्यूचर जल्दी इसको करेंगे। ठीक है, भारतीय संविधान के कौन से भाग को संविधान की आत्मा कहते हैं? तो ये उद्देशिका, ऑप्शन नंबर सी। ठीक, अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में किसने किससे सर्वोच्च न्यायालय में ने प्रस्ताव को भारतीय संविधान के मौलिक संरचना का भाग स्वीकार किया? तो ये वही केस है ना जिसको हम लोग बार बार पढ़ते हैं, केशवानंद भारती बनाम भारत राज्य, ऑप्शन नंबर डी। कब हुआ? 1973 में। ठीक है, भारतीय संविधान में उद्देशिका तो संविधान का भाग है, किंतु अन्य भागों से स्वतंत्र होकर कोई विधिक प्रभाव नहीं है, इसको ध्यान में रखना। कल्याणकारी वेलफेयर स्टेट का मतलब क्या होता है कि कमजोर वर्गों के कल्याण का प्रबंध करना ही कल्याणकारी राज्य की विशेषता होती है या उद्देश्य होता है। ठीक है, भारत में राजनीतिक सत्ता का प्रमुख कौन होता है? जनता। जनता में निहित है सरकार, और सरकार में निहित है क्या? जनता। तो इसको भी कनेक्ट करके रख सकते हैं। हमारे देश का सब, अगर मैं बात करूँ एक हायरार्की के बारे में, तो हमारे देश का जो सर्वोच्च पद है न्याय न्यायपालिका के संदर्भ में मैं बात करता हूँ, तो ये हो जाएगा supreme court. Supreme court just नीचे क्या आ जाएगा भैया? इसके नीचे आ जाएगा हाई कोर्ट, कितने हैं? 24। फिर आ जाएगा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट मतलब जिला न्याय न्यायालय, सत्र न्यायालय। उसके बाद आ जाएगा मुंसिफ न्यायालय, मुंसिफ न्यायालय, फिर ग्राम आ जाएगा ग्राम न्यायालय। ठीक, अध्यक्षात्मक प्रेसिडेंशियल, प्रेसिडेंशियल शासन का उदय सर्वप्रथम किस देश से हुआ? तो इसको आपको ध्यान में रखना है, ये अमेरिका से हुआ, क्योंकि जब राष्ट्रपति ही प्रमुख होता है, सर्वोपरि होता है, तो उसको बोलते हैं अध्यक्षात्मक शासन। और एक होता है संघात्मक शासन, मतलब राष्ट्रपति हो, राष्ट्रपति हो लेकिन वास्तविक प्रमुख ना हो कि वो कार्यकारी प्रमुख हो जाता है। तो वास्तविक प्रमुख कौन हो जाएंगे? प्रधानमंत्री। तो इसको आप इस प्रकार से ध्यान में रखिएगा। भारत एक गणतंत्र राज्य है, इसका अर्थ क्या होगा कि भारत में जो भारत में जो भी पद होते हैं ना बड़े स्तर में, जैसे राष्ट्रपति का या प्रधानमंत्री का, वो वो वंशानुगत ना होकर कैसा होगा? वो होगा उसकी योग्यता के आधार पर। तो इसी को बोला जाता है गणतंत्र। भारत में दल विहीन प्रजातंत्र किसने प्रस्तावित किया? ये जय नारायण, जय प्रकाश, जय जयप्रकाश नारायण जी ने।
अगला, भारत में जनगण मन, भारत के जो राष्ट्रगान को अपनाया, कब अपनाया? 1950 में। अगला, भारत शासन द्वारा राजकीय चिन्ह कब अंगीकृत किया गया, अडॉप्ट किया गया? तो ये याद रखना आपको 26 जनवरी 1985। बहुत इजी क्वेश्चन है, लेकिन जब आपको थोड़ा थोड़ा चीज़ों में गलती होना स्टार्ट होता है ना, तो यहीं पर सब गलती करके जाते हैं, तो कम से कम ईजी क्वेश्चन को गलत ना करें। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में चक्र भैया न्याय का प्रतीक है, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखते हैं कि राष्ट्रीय पंचायत के संबंध में क्या सही है। भारतीय राष्ट्रीय पंचांग विक्रम संवत पर आधारित है और इसे अपनाया गया था 26 जनवरी 1950 को। तो बताना है कौन सही है। यार दोनों गलत है भाई। सबसे पहला चीज तो भारतीय जो राष्ट्रीय कैलेंडर है ना ग्रेगेरियन पर आधारित है, और दूसरा बताना कि कब इसको अपनाया गया था, ठीक। तो इसका आंसर क्या है? Option number D. भारतीय संविधान में हमारे राष्ट्र को उल्लेख किस नाम से है? इंडिया अर्थात भारत या भारत अर्थात इंडिया। अनुच्छेद नंबर वन, संविधान का प्रथम अनुच्छेद क्या बोलता है? राज्यों का यूनियन संविधान, मतलब भारत राज्यों का एक संघ है। बार बार बोल रहा हूं, भारत एक राज्यों का संघ है, इसको ध्यान में रखना। ओके, निम्नलिखित में किस प्रावधान के अंतर्गत भारतीय संसद का नया राज्य बनाने का अधिकार है? अनुच्छेद तीन। और अनुच्छेद दो क्या है कि विदेशी राज्यों से भारत में नए राज्यों का निर्माण और प्रक्रिया के बारे में बताया गया है चौथा में। भारतीय संघ के अंतर्गत किस राज्य को मिलाने का अधिकार किसे दिया? संसद को। किसी भी भारतीय राज्य है उसमें अगर चाहे वो विदेश से लिया जा रहा है तो संविधान संशोधन की आवश्यकता पड़ती है, या देश से टूट के अलग संविधान अलग राज्य, राज्य से मिलकर अलग राज्य बनता है तो संविधान संशोधन की आवश्यकता नहीं पड़ती। लेकिन प्रस्ताव कौन पारित करेगा? संसद। अंततः इसमें अनुमोदन कौन करेगा? राष्ट्रपति। यहाँ पर राज्य का कोई हस्तक्षेप नहीं होता, ठीक है। एक या राज्य बनने में जो संवैधानिक संशोधन होता है उसके लिए बहुत बहुमत क्या होनी चाहिए? देखिए, एक राज्य है जैसे मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ अलग हुआ, जैसे अलग होता है तो क्या इसमें संविधान संशोधन में जो बहुत अलग अलग प्रकार के विधेयक होते हैं बहुमत के आधार पर संविधान संशोधन, साधारण, दो तिहाई, है ना, कठोर बहुमत, तो क्या इसमें कैसा होगा? ये साधारण बहुमत से पारित हो जाता है। राज्य गठन आयोग ने एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को कितने राज्यों और संघों को बनाया? तो ये भैया सोलह में से चौदह राज्यों को बनाया और आठ में से छह केंद्र शासित प्रदेश को बनाया। लेकिन वर्तमान परिप्रेक्ष्य में बात कर दूं तो अट्ठाईस राज्य और छह आठ केंद्र शासित प्रदेश है। भारत में कितने संघ शासित प्रदेश है, केंद्र शासित प्रदेश है? थी आठ। किस संविधान संशोधन द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी की दर्जा प्राप्त हुई है? उनहत्तरवां संविधान संशोधन। सिक्किम भारत का अंग बना किस संविधान संशोधन से? पैंतीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचहत्तर और छत्तीसवां संविधान संशोधन के आसपास इसको पूर्णतः हमारे भारत संघ में विलय कर लिया गया। भाषाई आधार पर गठन होने वाला पहला राज्य आंध्र प्रदेश। इसके बाद एक आयोग का गठन होता है, फजल अली आयोग।
भारतीय संविधान के किस भाग में हम नागरिकता के प्रावधान के बारे में बात करते हैं? तो भाग दो, पाँच से लेकर ग्यारह तक है, ध्यान में रखिएगा। भारत में जो नागरिकता है कैसी है? एकल, दोहरी, ये दोनों, तो भाई एकल नागरिकता है भारत में। निम्नलिखित में कौन सा नागरिकता के अर्जन हेतु शर्तों का को नियत करने के लिए सक्षम है? तो ये सांसद, संसद। नागरिकता संशोधन 1955 के अंतर्गत पंजीकरण द्वारा भारतीय नागरिकता प्राप्त करने हेतु भारतीय मूल के व्यक्ति को भारत में कितने वर्ष रहना अनिवार्य है? तो सात वर्ष रहेंगे तो उनको नागरिकता प्राप्त हो जाएगी पंजीकरण के आधार पर। मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार एक वाद योग्य विषय है। अधिकार को मूल अधिकार कहा जाता है। देखिए सबसे पहले मैं इसका आंसर बता दूं, वह अधिकार जो संविधान में उल्लेखित है मूल अधिकार कहलाएगा। यह व्यक्तिगत विकास के लिए आवश्यक है, यह मूल अधिकार कहलाएगा। और संसद इसके विरुद्ध में कानून नहीं बना सकता, यह मूल अधिकार आएगा। तो इसका आंसर क्या है? एक, चार और पांच। मूल अधिकार, मूल अधिकार क्या है? आपातकालीन स्थिति पर निलंबन किया जा सकता है, बिल्कुल किया जा सकता है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। दो को छोड़ के बीस और इक्कीस। अगला है कि भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में संवैधानिक प्रावधानों को संघीय संसद या राज्य विधान पालिका द्वारा बनाए गए नियम कानून पर प्राथमिकता प्रदान करता है? तो ये अनुच्छेद है तेरहवां। लास्ट प्रश्न देखते हैं कि संविधान के किस अनुच्छेद में कानून के समक्ष समानता का अधिकार है? तो ये है चौदह, और इसके बाद विधि के समक्ष समानता, और सोलह में क्या है? अवसरों की समानता। तो इस प्रकार से इसका पहला सेट है, और लाएंगे। अच्छा लगे तो कृपया करके वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब करें चैनल को।